अज़ हम डिसक्रस करने वाले हैं आई-उसी एन रेट डिस्ट इस्पीसिस के बारे में जो कि रिसेंटली बहुत ज्यादा न्यूस में थे तो सबसे पहले हम देखेंगे कस्मीरी एस्टेक के बारे में जिसे हंगूज भी कहा जाता है तो सब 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 पहले जाना है की सका हैभडेट क्या है यह जम्मू अंकष्मीरी में पाए जाता है दसबसे इंपोर्टेंट जीए बताफ जू कि यह जम्मू ऑर कर स्टेट और यह जयुक भी बोला जाता है क्योंकि यह 10 villages से मिलके बना हुआ है और ये खास कर चाबार्वन रेंज जो कि western हमाल्या के साइड में है वहां काफी यादा prominent है जो कि कॉनि फोरेस्ट रेंफॉरेस्ट है वहां पर और काफी यादा concentrated forest है तो देखो इसके threads क्या क्या है तो यह जाँ जो कि एनेमल कॉन सह है कि एनिमल यह ओ एक दिर दाइब का होता है और फ्रेट क्या है इसके για हैं कि इसके him को आधा यह मोन में ओप्रेज को रहा है उस Pack उप्रिया में और toril कश्मीर काफी है तक नंबर में कमी आ रही है तो देखो इसके लिए conservation efforts भी कुछ कुछ किये गया है जैसे कि 1972 जो wildlife act है उसके थूँ से protection में डाला गया है जो कि schedule 1 के अंदर आती है यह species और government of India ने project हंगूल भी बनाया हुआ है ताकि इसे product किया जाए और जो top 15 इन जो species जो protection के अंदर आती है उसमें यह हंगूल भी include है तो देखो यह दूसरा black bug जो की least concern species के अंदर आता है black bug इसलिए news में था क्योंकि सल्मान खान ने जो posing की थी यह वही black bug है तो यह दोखो यह जो है इंडिया में पाया जाता है नेपाल में इन पाया जाता है और पाकिस्तान के इस्ट crowded in northern इंडिया तो यह option इसके फ्रेट्स क्या क्या है एक्सेशिव हंटिंग हंटिंग काफी जादा होती है इसकी डी फोरेस्टेशन के खारन इसके हैविटेट लॉस हो जाता है और देखो कंजर्वेशन इफ़र्ट भी किये गया है इसके लिए यह वी वाइड लाइफ पोटेक्शन एक्ट 1972 के नदा रहत था औलिवरेली टर्टर के बारे में उस समय यह स्पीक्शिज जो था यह इंडेजर करेग्री में आता था लेकिन आज यह वलनरेबल में आ गया है और इसके हैविटेट के बारे में हम जानें तो यह वार्म ट्रॉपिकल वाटर में पाया जाता है पैसे फेक इंडियन ओसि अंडे देते हैं यह विंटर में हमेशा देते हैं तो देखो इसके थ्रेट के बारे में कुछ जानते हैं जो इसकी भी हाई आमांट में पोचिंग होती है पेट ट्रेडिंग होती है एक्सिडेंटल केलिंग होती है काफी जादा जो कि छोटे बच्चे होते हैं तो वहां जो देथ होती है Coastal area के पास में वो अंदर उसे रहते हैं तो वहां पर लोग जाते हैं बीचेस पर तो accidental death हो जाती है इनकी देखो over tourism होने के कारण इनके जो बीचेस पर जो यह nesting करती थी वह भी काफी हद तक हाम हो रहा है light pollution over light होने के कारण यह बीचेस पर नहीं आती है जिनके कारण इनके numbers में काफी हद तक कमी आ रही है दो कुछ nesting sites है यह इंडिया में इसके तो यह especially जो है Odisha Beach पर आंद्रापरदेश बीच पर काफी हद तक prominent है नेक्स्ट हम देखते हैं यह निलगीरी थार यह महाँ पर काफी ज्यादा प्रॉमिनेंट है और आपको especially बता दू कि यह तमिल नार्डू का state animal है और यह catch है कि केवल यह southern area में नहीं पाए जाता यहां कि निलगीरी के पास में नहीं पाए जाता कुछ इसके numbers जो है वह south of हेमालयास में भी है यानि कि नॉर्थ इंदिया में भी कुछ पाये जाते हैं यह वो थ्रेट के हैं इसके इसके हैविडेट काफी हद तक loss हो रहे हैं इसे पोचिंग की जाती है इसके मांस के लिए इसके skins के लिए और यह काफी हद तक isolate हो चुकी है और यह अभी आपको मैं बचा दू कि यह अभी जो प्रजेंट में इसके numbers है यह 300 ही numbers है विकी कहना मतलब बहुत-बहुत कम नंबर है काफी जाद लिवज में था आपको complete ध्यान इस अनिमल के बारे में निल ग्रिधार जो यह है यह बहुत-बहुत जाद इंपॉर्टेंट है इसको भी विए में आप मांग कर लो देखो कुछ conservation effort भी लगाए गया है इसके लिए यह देखो wildlife protection act 1972 के अंदर भी आती है यह silent valley जो है वहाँ पर भी काफी हद तक इसको protect किया बहुत जादा यहां पर भी प्रोटेक्शन होती है इसकी मुक्रितीस wildlife century यह भी काफी हत तक बहुत ज्यादा यहां पर भी प्रोटेक्ट किया जाता है इनको तो यह नाम ऐसे याद करने की जुरूत नहीं है बट आप एक पर ध्यान रख लो है देखो अब जानते हैं घरिय और रभ्टे क्रिवर करते हैं तो किपो है और आप यह अनल यह सकते हैं जो रिवर के पास में या गंगा यह एर्ण समachen नाइब के साथ साथ नेपाल में भी यह पाई जाती बहुत हटरा नहीं की इनकी और कउस मेडिक ने कंडिया चाहली तो जिसकेरा इनकर नमबर अटुमेटिक लिन ही कम हो रहा है और देखो फीस रिसोर्सेस भी काफी हर तक डिप्लीट हो चुकी है और देखो कंजर्वेशन के लिए गौवर्मेंट ऑफ इंडिया ने क्या किया है देखो यह भी है ना वाइड लाइफ एक्ट 1972 के अंदर थी सीडियूट वन के अंदर ठीक है और स्पेशल इसके लिए क्रोकडाइल प्रोजेक्ट स्टार्ट हुआ था 1975 में इसको कंजर्ब करने के लिए दो प्रोटेक्टेड एरिया जो है ना चंबल सेंचुरी और कैतरनी घाट वाइड लाइफ सेंचुरी है तो नेक्स्ट हम डिसकस करते हैं ग्रेट इंडियन बॉस्टर के बारे में यह भी बहुत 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 ज्यादा न्यूज में था आप इसको भी विवी आई मार्क कर सकते हो दो यह क्रिटिकली इंडेंजर्ट स्पीसेज है आई-उसी एन रेड लिस्ट के अकॉर्डिंग लि है यानि कि जिनकी हाइट बहुत ज्यादा नहीं होती है नहीं छोटी-छोटी हाइट होती है उनमें काफी ज्यादा प्रॉमिनेंट तरीके से पाए जाते हैं यह इंडिया के साथ-साथ पाकिस्तान वाले साइड में भी काफिया तक पाए जाती है यह मोश्टली दो पंजा बहुत जदा पाई जाती है ऐसा ना सुझना की यह राजस्थान का स्टेट बर्ड है तो कि वही राजस्थान में पाई जाती है यह सब कैच है ना यह ऐसे ही कोशन यह बनाते हैं तो यह काफी हद तक हंटिंग की जा रही है इनकी for the sports and the foods के लिए और काफी हद तक pesticides जो यूज किया जाता है उस वह भी काफी हद तक हाम करती है आपने सुना होगा कि जो cow के लिए अभी जो oxytoxin दी जा रहे थी जिसे कारण जब वह death होती है उनकी तो जब यह bird उनको खाते हैं तो इनके जो eggs हैं वह काफी हद तक weak होते हैं जिसे कारण इनका जो number है यह काफी हद तक reduce हुआ है इसके यह भी सेडूल वन के अंदर आती है वाइड लाइफ प्रोटेक्शन एक 2002 के अंदर और स्पेसली प्रोजेक्ट स्टार्ट किया गया था ग्रेट इंडियन बस्टर्ड के नाम से शेट आप राजस्थान में औ प्रण के नेगे मेंЕНग कि द seो भे प्रेट अप लाइजां प्रेट कि उसकुषर्टेेयच से एक स्टार्ट workflow जै यह वाल ईंदर भी सôm कर दो में